सुनीता क्रियेशन में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए लेडी सौक्स की डिजाइन लेकर आए हैं या देखिए या दो कलर में बना हुआ डिजाइन है आप चाहें तो एक कलर में भी बना सकते है इसे इस डिजाइन को हम पहले भी अपने चैनल पर डाल चुके हैं यहां देखिए यहां उपर से स्टार्ट हुआ है यहां इसमें हम 44 फंदा लिए है और दो सीधा दो उल्टा डाल कर लगभग 2 इंच का यहां हम बॉर्डर बनाए है बॉर्डर भी बनाने के तरीके आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं यहां हम किस तरीके से बॉर्डर को यहां देखिए यहां हम स्लाई पर 44 फंदे को डाल चुके हैं और इसे हम 2 सीधा दो उल्टा इस तरीके से बॉन लेते हैं इस तरीके से 2 उल्टा हुआ और 2 सीधा इसे बॉन कर हम 2 इंच तयार कर लेते हैं कि यहां हमारा दो इंच बॉर्डर बनके तयार हो गया है दो सिधा दो उल्टा अब इसे हम लास्ट कर लेते हैं यहां पर यहां देखिए इसे हम लास्ट कर लेंगे अब एक बार इस सौक्स को देखिए यहां देखिए यहां बनने के बाल हमारा यहां डिजाइन बना है इसे हम अपने चैनल पर पहले भी डाल चुके हैं डिजाइन बनाने के लिए हम फंदे को दो भाग में बांट लेते हैं यानि हमारा 44 फंदा है तो हम एक तरफ 22 फंदा और एक तरफ 21 फंदा रखेंगे तो हम सबसे पहले सीधा 21 फंदा इस तरीके से सीधा बूल लेते हैं करें देकिए टोटल हम 21 फंदा यहां से यह लिए हैं और इधर हम 22 फंदा लेंगे एक फंदा में हम यहां डिजाइन बना रहे हैं तो डिजाइन बनाने के लिए हम देखिए हां ब्लैक कलर का उन लिए है इस तरीके से हम एक खंदा लेंगे और इसे वापस से हम बून लेते हैं उसी तरीके से फिर लेंगे नाइन वार हम इसी तरीके से बूनेंगे दो तीन चार पांच छे साथ एक बार और आठ आठ खंदा हम इससे बना लेंगे और एक लास्ट में एक लास्ट में हम इसे बून लेते हैं इस तरीके से बून लेना है और बाकी जो है हम इस कलर से बून लेते हैं सीधा सीधा इसी तरीके से हम बून कर यहां तक टोटल रॉक ओप कम्प्लीट कर लेते हैं फर्स्ट रॉव में इहां देखिए लास्ट हमारा खंदा और फर्स रो हमारा complete हो गया यह design दो रो में पनकर complete हो जाता है आप देखिए सेकेंड रो में हम क्या करेंगे उल्टा बूनेंगे उल्टा बूनते हुए हम यहां तक आएंगे यहां तक उल्टा बून लेते हैं हम यहां देखिए उल्टा हम बुलनी हैं लास्ट हमारा यह उल्टा है अब क्या करेंगे हम इस फंदे को हम सीधा इस तरीके से आगे की ओर लेंगे और यहां जो फंदा हम सीधा बुले थे आगे से इसे हम इस तरीके से सीधा सीधा बुल लेते हैं यह देखिए इस तरीके से सीधा सीधा भूल लेंगे तो हमारा डिजाइन बनकर इस तरीके का दिखेगा और इस फंदे को फिर वापस हम पीछे ले लेते हैं और बाकी जो फंदा है इसे हम उल्टा भूल लेते हैं हमारा डिजाइन देखी इस तरीके का दिख्येगा इसे हम तोटल कंप्लीट कर लेते हैं उल्टा आज लेक benefit हो गया अब दो रोँ हमें उल्टा सीधा इस तरीके से बुन लेना है एक ही कलर में बुनना है इस तरीके से 2 रा बुणने के बाद फिर हम डिजाइन को स्टार्ट करेंगे तहां देखिए, यहां जो हम उल्टा बुने थे इसे वापस ते फंदा अमारा यहां बढ़ गया है इसे हम सीधा बुन लेते हैं इस तरीके से देखिए यहां यह उल्टा उल्टा डिजाइन बहुत ही खुबसूर डिजाइन लगेगा आप चाहें तो एक कलर में भी बना सकते हैं अब यहां देखिए इधर भी हम तोटल इस तरीके से बनाएंगे तो हमारा डिजाइन इस तरीके से बनकर तयार होगा अब हम तोटल सिधा बुन लेते हैं अब यहां देखिए सिधा हम बुन लिए अब उल्टा वापस से हम उल्टा बुनते हैं इस रोपो बुनने के बाद हम उल्टा बुनने के बाद फिर डिजाइन को स्टार्ट करेंगे हमेशा हमारा 9 फंदा बढ़ेगा 1 से 9 फंदा होगा इस तरीके से हम बुन लेते हैं यहां उल्टा हम बुन लिए हैं दो रोब बुन के तयार कर लिए हैं आप देखिए डिजाइन वाले रोब में हम क्या करते हैं इसे भी हम सीधा ही बुनेंगे सीधा बुनते हुए जब हम यहां पर आएंगे जहां से हम डिजाइन बनाए हैं हमारा 9 फंदा बढ़ा है वहां पर हमें 20 से फिर डिजाइन बनाना है सबसे पहले हम यहां तक सीधा बुन लेते हैं इस तरीके से नॉर्मल अब यहां देखिए यहां जो फंदा हम यहां से बढ़ायत है यहां तक हम कंप्लीट कर लेंगे अब यहां से देखिए काउंट करते हैं जो फंदा हम बढ़ायत है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ और नौ नौ फंदा में हम यहां चार फंदा इस तरीके से एक दो तीन और चार फंदा बूल लेंगे और यह जो सेंटर का फंदा है इसमें उसी तरीके से हम डिजाइन को जिस तरीके से हम बनाए थे पहले उसे हम बनाकर कंप्लीट कर लेंगे यहाँ एक फंदा लिए फिर इस पे डालेंगे दो बना इसी तरीके से हम डिजाइन को हम नीचे के तरह ही रिपीट कर लेते हैं तीन चार पांच छे साथ आठ और लास्ट का इस फंदे को हम बूलने ने इसी तरीके से नीचे के तरह ही हमें बूल कर कमप्लीट कर लेना है तो हम अब टोटल जो है इस तरीके से हम एक दो तीन चार पांच छे छे हम डिजाइन बना कर कमप्लीट करेंगे उसके बाद हम साथ का इस डिजाइन को बनाएंगे तो पहले हम इस डिजाइन को कमप्लीट कर लेते हैं तेकि हम इस तरीके से डिजाइन बना लिए हैं एक दो तीन चार पांच छे जिस तरीके से इस fox में बना हुआ है इसी तरीके से हम बना लिए है अब यहाँ इसे हम divide कर लिए है यह लगभग हमारा 90 फंदा बढ़ा है इस तरीके से देखिए आपका बन के तयार होगा तो 90 फंदा हम यहाँ बाट लिए है 45 फंदा एक तरफ बाटे है तो यहाँ यहाँ देखिए उल्टा उल्टा बुना हुआ है इसे हम 20 रौ में बुन लेते हैं तो इस तरीके से उल्टा उल्टा जो है हम इसे बुन लेते हैं फ्रांट से भी हमें उल्टा ही बुनना है और पीछे से भी उल्टा ही बुनना इस तरीके से बुन लेते हैं हम यह देखिए उल्टा बुनके इसे आगे से भी उल्टा ही बुनेंगे ब्लैक कलर से आप चाहें तो एक कलर में भी इसे बना सकते हैं फ्रांट से भी हमें उल्टा बुनना है उल्टा बुनते हुए हम यहां तक आएंगे आधा पार्ट में हम बुनते हुए यहां तक ही रहेंगे इसे भी हम उल्टा उल्टा बुन लेते हैं अब यहां देखे हमारा उल्टा उल्टा बुन के त्यार है अब यहां से फिर वापस से हम उल्टा ही इसे बुनेंगे आधा पाट को इसे उल्टा बुन लेते हैं उल्टा बुनते हुए हमें 20 रोग कम्पलीट करना है यह देखी इस तरीके का दिखेगा अब हम इसे बुन लेते हैं अब देखिए एन रोग पूरा हो चुका है एक बार दिखा देते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यानि दस यानि कि ट्वेंटी रोग हमारा पूरा हो गया है अब इस तरीके से हम बुन्द्ध हुए इस रोग को कम्पलीट कर लेंगे इस तरीके से जो है प्लास्ट तक उसके बाद हम पीछे साइड से इसे बंद कर देते हैं इस तरीके से देखिए आप इसे हम बंद कर रहे हैं कि इस तरीके से लेंगे दो फंदा और इसे हम बंद करते जाएंगे बंद करते हुए हम यहां तक आएंगे लास्ट तक यहां पहले हम सारे फंदे को बंद कर लेते हैं यहां देखिए यह हमारा लास्ट हो गया है इस तरीके से सारा फंदा हम बंद कर दिये है यहां हमारा लास्ट हो गया है इसे हम बंद कर देते हैं इस तरीके से फंदे को हम हमारा फंदा यहां बंद हो जाएगा और इसे हम कट कर देंगे इस तरीके से देखिए हमारा यहां बंद कर के तयार हो गया है आगे की और से एक बार देख लिजे इस तरीके का हमारा बन करके तयार हुआ है इसी तरीके से हम इस तरफ भी 45 खंदा जो हम रिवायट बांट के रखे थे यहाँ इसे भी हम उल्टा उल्टा गून कर यहाँ तक 20 रो कंपलीट कर लेते हैं हमेशा अपने उन को बैक साइड से लगाएंगे तो ठीक रहेगा नहीं तो इस तरीके का आगे से लगाएंगे तो आएगा हमेशा उल्टा तरफ से भून को लगाना चाहिए इस तरीके से हम भून कर कंपलीट कर लेते हैं अब देखिए हमारा सौक्स बनके तयार हो गया है यहाँ हम दोनों साइड ब्लैक कलर से भून लिये हैं अब इसे हमें सिलाई करना है इस तरीके से हम लेंगे और यहाँ से सिलाई करेंगे इसकी सिलाई जो है यहाँ से हम सिलाई करते हैं यहाँ से इस तरीके से सिलाई करेंगे यहां से करते हैं हुए हम यहां तक आएंगे तो हम उपर से नीचे की और आते हैं चिलाई करते हुए इस तरीके से हम चिलाई करते हुए इस कॉर्णर पर आ गया है इस कॉर्णर से लेकर यहां तक चिलाई किये हैं अब चिलाई करते हुए हमें यहां तक आना है लगभग एक इंच हमें छोड़ देना है यहां पर तो हम यहां इस तरीके से चिलाई नीचे का पाट भी करते हुए आगे की और जाट अब देखिए यहां से हमारा इस तरीके से सिलाई करते हुए हम यहां तक आ गए हैं यहां देखिए यहां से लेकर यहां से लेकर यहां तक हम आ गए हैं अब इसे किस तरीके से करना है देखिए यहां इतना भाग हमें यहां खुला छोड़ना है इस पार्ट को इसके बार हम इसे इस तरीके से यहां देखिए इस तरीके से हमें इसे सिलाई करना है इस दोनों पार्ट को हम यहां लेंगे और इस पार्ट को लेंगे और इसे हमें इस तरीके से सिलाई करना है यहां से शिलाई करते हुए इस सेंटर से लेंगे और यहां बीस सेंटर से हम लेते हुए इस तरीके से शिलाई करते हुए इस कॉर्णर तक आएंगे यहां देखिए यहां तक सिलाई किए इसे भी हम सिलाई इस तरीके से दोनों साइड कर लेते हैं अब यहां देखिए यहां सिलाई कर चुके हैं अब दूसरी और हमें यहां से इस तरीके से सिलाई करते हुए यहां तक आना है तो इसे भी हम वाइना से naasi दूनों साइट बसंप शिलाई हो चुका है इस तरीके से यहां से देखSpin आप इसे हम तीधा कर लेते हैं इस तरीके से यहां देख्वे है से करने के भार हमारा सॉक बन कर तायार हुआ है कि आपको तरह की तरीके से दूसरा पजा बना लेखे दोनों पेयर जो है एकी तरह से बनकर तयार होता है तो आप भी इसी तरीके से सॉक्स बनाए लेडी सॉक्स और पहने देखिए इसी तरीके से दोनों पेयर का सॉक्स बनकर तयार हो गया है आप भी बनाएं और पहने अब मेरे वीडियो को देखे लाइक करे शेयर करे जादा से जादा सब्सक्राइब करे फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ ठाइंक्यू